Hello guys, welcome back to my YouTube channel. And आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ proease pad का रिव्यू। एंड इस रिव्यू को स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि मेरे चैनल पर गिव अवे चल रहा है, अगर आपने पार्टिसिपेट नहीं किया है तो कमेंट बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, तो चेक करना नहीं भूलिएगा। एंड इसकी पैकेजिंग से स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा है new proease go XL and लिखा है लॉन्ग लास्टिंग प्रोटेक्शन 90% मोर एब्जॉर्प्शन। और क्लेम्स की बात करूँ ना तो कुछ ज़्यादा यूज़ क्लेम इनने दिया नहीं है। और यहाँ पे ट्वेंटी एट रुपीज़ यहाँ पे मेंशन किया गया है। सिक्स पैड आपको यहाँ पे रिसीव होने वाले हैं जो कि एक्सेल साइज़ में है। एंड यहाँ पे लिखा हुआ है फिफ्टी एम एम लॉन्गर। तो ये सारी चीज़ें जो हैं यहाँ पे ऊपर दी गई हैं। एंड यहाँ पे नीचे की मैं बात करूँ तो आपको मिल जाएगा इस पैड को कैसे यूज़ करना है, कैसे डिस्पोज करना है। हिंदी एंड इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है, तो जो आपको सही लगता है उसमें पढ़ सकते हो। वीडियो को पॉज करके रीड कर लीजिएगा। एंड यहाँ पे जो ऊपर साइड है आपको मैन्युफैक्चरिंग जो है वो एड्रेस वगैरह मिल जाएगा। यहाँ पे कस्टमर केयर ये सारी चीज़ें डिटेल दी गई हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो वीडियो को पॉज करके रीड कर लीजिएगा, क्योंकि मैं इस चीज़ में टाइम वेस्ट यहाँ नहीं करती हूँ। एंड बैक साइड में आ जाते हैं जो कि यहाँ पे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिल जाती है पैड को लेके। तो यहाँ पे कुछ क्लेम इन्हें दिया गया है, फिफ-, दिया है इन्हें फिफ्टी एम एम लॉन्गर जो कि नॉर्मल है, ठीक है। ये ये चीज़ तो आगे भी मेंशन की थी। नाइन्टी परसेंट मोर एब्जॉर्प्शन ये भी दिया गया था। एंड ओडर कंट्रोल यहाँ पे एक एक्स्ट्रा पॉइंट मिला है यहाँ पे, तो ये चीज़ इनने मेंशन करके रखी हुई है। और प्राइस यहाँ पे दिया गया twenty eight rupees, six sanitary pad आपको मिलेंगे। मैन्युफैक्चरिंग डेट की बात करूँ तो seventeen zero six two thousand twenty में ये मैन्युफैक्चर्ड हुआ है। बट एक चीज़ जो मुझे इसकी बेकार लगी, इनने सेल्फ लाइफ यहाँ पे मेंशन ही नहीं की है। मैंने पूरा ढूंढा, मुझे नहीं मिला। अगर आपको पता होगा तो प्लीज़ बता दीजिएगा कि ये सेल्फ लाइफ वगैरह जो है वो कहाँ पे दी गई है। एंड इस पैकेट को मैं ओपन कर लेती हूँ एंड ओपन करने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि एक्चुअली ये कैसा है पैड देखने में। तो आप देख सकते हो लुक वाइज कुछ इस टाइप का आपको ये दिखने वाला है। लुक वाइज मुझे ये पैड जो है बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। बट इसकी टॉप शीट को लेकर मैं बात करूँ, अगर आपने नाइन वाला पैड ट्राई किया होगा तो उसी के जैसे है नाइन ड्राई कंफर्ट वाला अगर आपने ट्राई किया है उसी के टाइप से इसमें भी पोर लाइक स्ट्रक्चर बने हुए हैं। बट इसकी जो टॉप शीट है लिटिल सी स्लिपरी काइंड की है, जो कि एक टाइम पे अनकंफर्टेबल फील करा सकती है। इस टाइप की पैकेजिंग में होता क्या है, जब आप चलते हो इधर उधर तो क्या है बार बार जो है इससे अपना जो पैर है वो जो है बार बार लगता है, तो यहाँ से रैशेज़ की प्रॉब्लम भी हो सकती हैं। एंड इसकी स्टिकीनेस की जो क्वालिटी है वो बहुत ज़्यादा अच्छी है। स्टिकीनेस तो ठीक है इसका, but top sheet little bit मेरे लिए डिसअपॉइंटिंग था, क्योंकि ये मेरे लिए बहुत ज़्यादा मैटर करता है कि इसकी जो टॉप शीट है वो बहुत ज़्यादा सूटेबल होनी चाहिए, कंफर्टेबल भी होनी चाहिए। एंड यहाँ पे मैंने रिलीज़ पेपर जो है वो कट कर दिया है। उसके बाद आप देख सकते हो कुछ इस टाइप से ये आपको मिलने वाला है। लुक वाइज मेरे हिसाब से ये पैड जो है लुक वाइज सही है। एंड थोड़ा सा ये जो पैड है थिक है, मोटा है। एंड यहाँ पे ना मैं आपको absorbency टेस्ट भी दिखाने वाली हूँ, तो वीडियो में बने रहिएगा, आगे तक आप वीडियो ज़रूर देखिएगा। एंड यहाँ पे मैं इसकी फ्रेगनेंस को लेके बात करूँ तो एक चीज़ यहाँ पे मैं बता दूँ, जिस दुकान से मैंने इसको परचेज़ किया है उनने ऑलरेडी परफ्यूम वगैरह जो है वो डाला हुआ था, तो इस पैड पे भी उस परफ्यूम की जो है स्मेल आ रही थी।
अगर मैं एक पैड परचेज़ करती तो मैं ये सोचती कि इसी पैड की वो स्मेल है, बट uh, मैंने और भी पैड परचेज़ किए थे तो सेम फ्रेगनेंस उससे भी आ रही थी। एंड इसको ओपन करने के बाद तो फिर मुझे समझ ही नहीं आ रहा था कि इसकी फ्रेगनेंस किस टाइप की है, बिल्कुल नहीं समझ पाई थी, कंफ्यूज हो गई थी क्योंकि इसके पैकेट पे जो फ्रेगनेंस थी अंदर भी उसी टाइप से मुझे ये लगने लग रही थी। तो फ्रेगनेंस को लेके मैं लिटिल बिट कंफ्यूज सी हूँ, तो प्लीज़ उसके लिए मुझे माफ़ कीजिएगा। फ्रेगनेंस शायद इसकी नॉर्मल ही है, ज़्यादा हाई नहीं है। यहाँ पे फ्रेगनेंस को लेके मेरा पॉइंट हो सकता है गलत हो, मैं यहाँ पे पहले ही बता दे रही हूँ। जैसा कि मैंने आपको बताया परफ्यूम की स्मेल आ रही थी एंड यहाँ पे मैंने फर्स्ट स्पून डाला है। एंड अगर मैं बात करूँ जैसा कि मैंने देखा उस हिसाब से इसने थोड़ा सा डिले किया है एब्जॉर्ब करने में। एंड उसके बाद जैसे मैं डालती गई डालती गई वो थोड़ा बहुत डिले कर रहा था। अगर इतने सारे मैंने absorbency टेस्ट किए हैं तो उन सबको देखने के बाद अगर मैं बोलूँ तो ये थोड़ा बहुत डिले कर रहा था। एंड एब्जॉर्ब वो ठीक है, एक हिसाब से देखा जाए तो फिफ्टी परसेंट अच्छा एब्जॉर्ब ये कर ले रहा है, फिफ्टी फिफ्टी है। क्योंकि मैं उनमें से नहीं हूँ जिनने एक दो पैड ट्राई किए हैं, क्योंकि मैंने इतने सारे पैड ट्राई किए हैं एंड मुझे इतना ज़्यादा एक्सपीरियंस हो गया है कि मीन्स अगर कोई मुझे कोई भी पैड का पैकेट दिखाए और पूछे कि ये कौन सा पैड है, मैं दूर से बता सकती हूँ कि ये ये वाला पैड है और ये ऐसा होगा, ये वो वगैरह, इतना ज़्यादा नॉलेज हो गया है। तो यहाँ पे आ, मैं जितना वाटर डाल रही थी उसके बाद जैसे जैसे मैंने इंक्रीज़ किया क्वांटिटी में डालना, वैसे वैसे ये डिले करता गया एब्जॉर्ब करने में। एंड प्रेशर पड़ने पे जो है वो इधर ऊपर नीचे जो है स्प्रेड होगा, ऐसा नहीं है कि एक जगह रह के ये जेल में बदल जाएगा। ये जो पैड है जेल बेस्ड बिल्कुल भी नहीं है। देखा जाए तो मुझे जो है ना जेल बेस्ड वाले जो पैड हैं ज़्यादा पसंद आते हैं, क्योंकि उनमें जो चांसेस होते हैं लीकेज के बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं। प्रेशर पड़ता है तो वो ऊपर भी नहीं आता है, बट इसमें प्रेशर पड़ेगा। यहाँ पे आप देखिएगा कितना ज़्यादा अमाउंट में जो वाटर है वो ऊपर आ रहा है। तो यहाँ पे आपको वेटी वेटी काइंड का फील हो सकता है। और ऐसा जब होता है वेटी काइंड का फील होना तो वहाँ पे बैक्टीरियल इन्फेक्शन भी हो सकता है। तो ये चीज़ तो लिटरली बहुत ज़्यादा बेकार है। यहाँ पे तो मैं वाटर डाल रही हूँ बट वहाँ पे तो ब्लीडिंग होती है और उस टाइम में जो बैक्टीरिया हैं बहुत ज़्यादा इंटरेक्ट होते हैं, तो ये चीज़ भी आप ध्यान रखिएगा। और यहाँ पे आप absorbency टेस्ट तो आप देख ही रहे हैं, साथ ही साथ यहाँ पे मैं बता दूँ कि इस पैड को कितनी देर तक आपको यूज़ करना है। कोई भी पैड हो चार से पाँच घंटे ही यूज़ करने चाहिए, उससे ज़्यादा यूज़ नहीं करना चाहिए। और ये आपके फ़्लो के ऊपर डिपेंड करता है, अगर आपकी हाई ब्लीडिंग है तो दो से तीन घंटे में चेंज करना पड़ेगा, नॉर्मल है तो आप सात आठ घंटे रख सकते हो, बट ज़्यादा मत रखिएगा क्योंकि इसमें बहुत सारे केमिकल डाले गए होते हैं जो कि जब ब्लीडिंग आपकी पड़ती है तो उससे रिएक्ट करता है और केमिकल लिटरली बहुत ज़्यादा हार्म कर सकता है आपको।
और बाकी सारी डिटेल मैंने इस पैड को लेके आपको बता दी है। absorbency इसकी मुझे फिफ्टी परसेंट ठीक ही लगी एंड स्टिकीनेस जो थी इसकी ठीक थी। यहाँ पे प्रेशर देने पे जो है इधर ऊपर नीचे स्प्रेड हो रहा था, विंग्स पे भी ये जाने की जो चांसेस है बहुत ज़्यादा है। और ऐसा नहीं है कि जब अपन इसको यूज़ करते हैं तो जो पैड है वो एक जगह स्टेबल रहता है, जैसे अपन चलते हैं तो पैड भी हिलता डुलता रहता है। तो ज़रूरी नहीं है कि बीच में ही हमेशा आपकी जो ब्लीडिंग है वो हो, साइड में भी कभी कभी वो लग जाता है विंग्स पे। ये मेरा एक्सपीरियंस है, दैट्स वाई मैं आपको बता रही हूँ। तो सो गाइज़ ये थी मेरी आज की वीडियो। और रिकमेंडेशन को लेकर ये बात करूँ तो मैं रिकमेंडेशन इस पैड को लेकर बिल्कुल नहीं करूँगी, आपको रिकमेंड नहीं करूँगी, क्योंकि ये जो पैड है वो मुझे पसंद नहीं आया। तो मैं कैसे आपको कह दूँ कि आप ये ट्राई कर लो। आप ले सकते हो, अपने रिस्क पे लीजिए आप, कोई प्रॉब्लम नहीं है मुझे। मैंने अपना सजेशन दे दिया, मैं आपको ये सजेस्ट नहीं करूँगी कि आप इसको ट्राई करो। बाकी अगर आपको सही लगता है इसको यूज़ करना तो आपके ऊपर है। एंड ये थी मेरी आज की वीडियो, होप सो हेल्पफुल ही होगी। स्टिल कोई पॉइंट मुझसे छूट गया होगा तो पूछ पूछ लीजिएगा मुझसे कमेंट बॉक्स में। सो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और अच्छी लगी होगी तो लाइक तो ज़रूर कर ही दीजिएगा। और गिव अवे चल रहा है मेरे चैनल पे, अगर आपने पार्टिसिपेट नहीं किया है तो लिंक देख लीजिएगा, कमेंट बॉक्स में मैंने पिन कर दिया है, तो वहाँ से आपको मिल जाएगा। सो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।